हेलो बच्चों, कैसे हैं आप लोग? ठीक हैं? आप सभी का स्वागत है आपके अपने प्यारे से varsha classes में। सभी लोगों का स्वागत है, बहुत बहुत स्वागत है। तो अब हमारी जो क्लास है वो आपकी है कि 25 जनवरी 2023 का जो पेपर हुआ था SSC gd का सेकंड शिफ्ट में, हम उस पेपर को एनालिसिस करेंगे मैथ वाले पार्ट को, ठीक है। रीजनिंग की पहली वाली हमने आप लोग को अपलोड करा दी है क्लास, ठीक है। तो अब आपकी जो है कौन सी है, मैथ की है, जो कि आपकी कब हुई थी, पच्चीस जनवरी की सेकंड शिफ्ट में, ठीक है। तो हम लोग शुरू करते हैं। जब तक आप लोग मतलब लाइव क्लास नहीं ले पा रहे, हम लोग रिकॉर्डेड क्लास करके डाल दिया करेंगे, तो आप लोग इसको क्या कर लें, पढ़ लें, ठीक है। तो अगर कोई डाउट रह जाता है तो आप लोग टेलीग्राम लिंक पर जाकर अपना डाउट पूछ लें, आराम से आपको आपके डाउट का सॉल्यूशन मिल जाएगा, ठीक है। तो अगर कोई भी डाउट होता, होता है तो आप लोग पूछ लिया करो, ठीक है। तो हम चलें अपने पेपर की तरफ, ठीक है। तो अभी तो जैसे है आप लोगों को पता ही है, मैंने कितनी बार बता दिया, आपकी तीन चार दिन पहले से भी क्लास नहीं हो रही है नेट के इशू की वजह से। मैंने सोचा था जब तक नेट अच्छे से नहीं चलता है तब तक मैं क्लास नहीं लेती हूँ, पर ऐसे में आप लोगों का भी नुकसान है कि आपको क्या होगा कि पेपर नहीं मिलेंगे और फरवरी में आपके पेपर हैं और हमें कंप्लीट पेपर करने हैं, ठीक है। तो इसलिए हम रिकॉर्डेड करके डाल दिया करेंगे। आई होप सो आप समझेंगे, ठीक है। शुरू करते हैं अपनी क्लास को, ठीक है। ये रहा आपके SSC GD math का शिफ्ट दूसरी है 25 जनवरी का। पहला क्वेश्चन ये रहा, क्या कह रहा है पहला क्वेश्चन, एक सामान्य अध्ययन अध्ययन में पुस्तक का अंकित मूल्य इतना है, यदि पंद्रह प्रतिशत और बीस परसेंट की दो कीमत छूट दी जाए तो इसका विक्रय मूल्य बताओ। तो आठ सौ रुपये अंकित मूल्य है, छूट दी जा रही है पंद्रह की, पंद्रह प्रतिशत का मतलब कितना हुआ, पाँच थ्री पंद्रह, पाँच दूनी दस, यानी बीस बटे इतना हो जाएगा, है ना, छूट देने के बाद पंद्रह तो कितना हो जाएगा, सत्रह में बेची जाएगी चीज़, कितने की, बीस की थी, ठीक है। तीन की क्या मिल जाएगी, छूट दे दी जाएगी। यहाँ से बीस परसेंट का मतलब कितना आ जाता है, एक बटे पाँच, पाँच से कितने में बेची जाएगी, चार में, ठीक है। तो ये क्या आ जाएगा आपका सेलिंग प्राइस, पाँच दूनी दस होते हैं, या तो चाहो तो दो जीरो सीधे सीधे आप लोग घटा दो, आठ सात कितने हो जाएंगे, आठ आठ सात छप्पन होते हैं, ठीक है। आठ एकम आठ और पाँच कितने हो जाएंगे, तेरह हो जाएंगे, ठीक है। चार और आ जाएगा तो सेलिंग पे चार छंग चौबीस हो गए आपके, ठीक है। चार तिया बारह, चार तिया बारह हो जाएंगे और दो चौदह, है ना, चार एकम चार, पाँच सौ चवालीस क्या आ जाएगा आपका सेलिंग प्राइस आ जाएगा, इतने रुपए। तो ये क्या हो जाएगा आपका सेलिंग प्राइस, ठीक है। ठीक है, आगे चले हम लोग। क्या कह रहा है, एक चुनाव में संतोष और मंतोष है, कौन है, एक संतोष है एक मंतोष है। कह रहा है इनको जो संतोष है, संतोष ने मंतोष से इतने रुपए अधिक लिए हैं, ठीक है। इसने क्या किया है, इससे संतोष ने इस मंतोष से चौबीस रुपए चौबीस हजार रुपए के लिए हैं अधिक मत प्राप्त किए हैं, ठीक है। इतने मत अधिक प्राप्त किए हैं तब जाके वो क्या हुआ, एक चुनाव में जीता है। यदि मंतोष और संतोष ने कुल मतों के तीस परसेंट और चालीस परसेंट मत प्राप्त किए ठीक है, अब समझना, टोटल हम मान लेते हैं टोटल कितने हैं, सौ प्रतिशत हैं, ठीक है। तो इसमें से मंतोष ने कितने किए हैं, तीस प्रतिशत, ठीक है, यानी तीस मान लो। इसने क्या किया, संतोष ने चालीस, इसने इससे कितने ज़्यादा लिए थे, कितने ज़्यादा लिए थे आप लोग बता सकते हो, दस ज़्यादा लिए, दस ज़्यादा लिए हैं, उस दस की वैल्यू कितनी है, चौबीस हज़ार है। क्या इतनी बात समझ में आ रही है? एक की वैल्यू कितनी आ जाएगी आपकी, चौबीस सौ आ जाएगी। हमें टोटल की चाहिए, टोटल कितने हैं, हंड्रेड परसेंट है, सीधे डबल जीरो बढ़ा दो, इसमें क्या बढ़ा दो, डबल जीरो, यानी दो लाख चालीस हज़ार आ जाएगा। कहाँ दिख रहा है आपको, तीसरा ऑप्शन है। समझ में आ गया? एक बार और देख लो, एक चुनाव में संतोष है और मंतोष है। संतोष ने जो है आपके मंतोष से चौबीस हजार रुपये, सॉरी चौबीस हजार मत अधिक लिए, ठीक है। अब जब मत गिरे तो टोटल मत कितने थे, हम परसेंट में देखते हैं कितना होता है, हंड्रेड परसेंट होता है। पर मंतोष ने तीस परसेंट मत प्राप्त किए, संतोष ने कितने किए, चालीस परसेंट मत प्राप्त किए। तो जो संतोष है कितने ज़्यादा मतों से हो रहा है, दस मतों से ज़्यादा जीत रहा है, पर रियल में कितने ज़्यादा मत हैं, चौबीस हज़ार, यानी इस दस की वैल्यू कितनी है, चौबीस हज़ार है। तो एक की वैल्यू चौबीस सौ आ रही, हमें क्या चाहिए है, टोटल मत। कह रहा है कुल मतों की संख्या बताओ, तो कुल कितने थे, सौ थे, तो रियल में कितने हो जाएंगे, दो लाख चालीस हजार हो जाएंगे। इतनी बात समझ में आ गई। आगे चले हम लोग, तो यहाँ देखो क्या होगा, एक कार्य को दस पुरुष और आठ दिन में और दस महिलाएं सात दिन में पूरा करती हैं। एक चीज देखो, यहाँ क्या था, दस पुरुष, यहाँ दस महिलाएं, फिर क्या यदि दस महिलाएं और दस पुरुष बारी बारी से काम को करें तो महिलाएं पहले दिन करती हैं और पुरुष बाद में करते हैं, एकांतर काम किया जाता है तो टोटल काम कितने दिन में हो जाएगा, यही पूछ रहा है, तो कार्य कितने दिन में हो जाएगा। यहाँ दस को हटा दो, सब में दस है, जो चीज़ कॉमन है उसे हटा दो, दस को हटा दो। हम मान लेते हैं एक कार्य को एक मेल जो है वो आठ दिनों में करता है, एक जो फीमेल है वो कितने दिनों में, सात दिन में। टोटल हम सात आठ कितने हो जाएंगे, छप्पन हो जाएंगे। अगर एलसीएम लेंगे तो कितना हो जाएंगे, छप्पन। तो इस इसकी क्षमता कितनी हो जाएगी, सात, इसकी क्षमता हो जाएगी आठ। तो मेल की क्षमता इतनी है और फीमेल की क्षमता इतनी है। इतनी बात समझ में आ गई, ठीक है। ये बारी बारी से काम करते हैं, महिला पहले दिन करती है, मतलब एक एक दिन में कितना आठ कार्य करती है। ये कौन है, फीमेल है। फिर कौन आता है, मेल। एक दिन में कितना कार्य कर लेता है, सात, यानी दो दिन में कितना कार्य कर लेते हैं, आठ और सात कितने हो जाएंगे, पंद्रह। हमें चाहिए कितना टोटल कार्य, छप्पन। पंद्रह का देखो लगभग छप्पन के आसपास कैसे आ सकता है, पंद्रह ती पैंतालीस है ना, पंद्रह चौके साठ करेंगे जो कि इससे ज़्यादा है, ज़्यादा हम कभी ले नहीं सकते। तो यहाँ पे भी दो का मल्टीप्लाई करोगे, ठीक है, सॉरी तीन का मल्टीप्लाई करोगे, मतलब यहाँ क्या आ रहे हैं, दिन आ रहे हैं, क्या आ रहे हैं, दिन। यहाँ क्या आ जाता है आपका, कार्य आ जाता है, मतलब छः दिन में कितना कार्य कर लेगा, पैंतीस का, पैंतालीस कार्य। अब देखो छप्पन था, पैंतालीस हो गया है, तो शेष कितना बच गया अब उसके पास, शेष यहाँ लिख दो, यहाँ लिख देते हैं, ठीक है। तो छप्पन में से इतना गया तो एक <clears throat> ग्यारह। अब अब बारी किसकी है? फीमेल की। फीमेल एक दिन में कितना कार्य कर लेगी? आठ। तो दोनों क्या हो जाएंगे? प्लस हो जाएंगे। इसका मतलब है सात दिन में अब कितना कार्य हो जाएगा? यहाँ हो जाएगा आपका तिरपन काम। कितना हो जाएगा? तिरपन काम। यानी सात दिन में कितना काम कर लिया उसने? इतना कार्य कर लिया। ठीक है, पैंतालीस को जोड़ के देखो कितना हो जाएगा? तिरपन। हमें कितना काम और करना है? तीन काम। अब बारी किसकी है? मेल की है। एक दिन में सात कार्य करता है तो एक बटे सात कार्य एक बटे सात दिन में कितना कर लेगा? एक। हमें तीन कार्य करवाना नहीं, मतलब तीन बटे सात दिन में कितना हो जाएगा? तीन कार्य। तो यहाँ तीन बटे सात ऐड कर दो और तीन कार्य, तो टोटल जोड़ोगे तो सात सही तीन बटे सात कितने दिन में हो जाएगा आपके? छप्पन दिन में। सातों सातों कितना होते हैं, या तो इसे ऐसे ही रहने दो, इसने इतना ही पूछा है आपसे तो यहीं छोड़ देते हैं। अगर ऐसा नहीं होता तो हम पूरा दिखा देते। एक बार और क्लियर कर लो क्या कह रहा है। एक जो मेल था वो एक कार्य को आठ दिन में करता है, फीमेल सात दिन में। इनका टोटल कार्य देखा तो कितना था? छप्पन था। छप्पन कार्य कितने कितने में हो रहा है? इतने में। एम की क्षमता इतनी आ गई। ये दिन था, जब दिनों का डिवाइड देते हैं तो क्या आती है? क्षमता आती है। तो क्षमता निकालने के लिए क्या होता है आपका? कुल कार्य, कुल कार्य बटे होता है आपका समय। ठीक है, तो समय से हमने क्या निकाली यहाँ से? क्षमता। तो मेल की क्षमता इतनी है और औरत की क्षमता इतनी है। तो हमने देखा ये बारी बारी से काम करते हैं। फीमेल जो है एक दिन में आठ कार्य करती है, मेल जो है एक दिन में सात कार्य करता है। हमें टोटल छप्पन कार्य चाहिए, दोनों को ऐड किया नहीं दो दिन में पंद्रह कार्य हो रहा है। ठीक है, ऐड करते टाइम। तो अब देखा हमें लगभग इतना लेके आना है, तो हमने कहा पंद्रह में अगर तीन का मल्टीप्लाई करेंगे तो पैंतालीस कार्य मिल जाएगा। अगर चार का करते तो साठ, यानी ज़्यादा जा रहा है, हम ज़्यादा कार्य नहीं ले सकते। तो हमने क्या किया, तीन का मल्टीप्लाई इधर किया, तीन का इधर किया, तो तीन दूनी छः, मतलब दिन कितने हो गए? छः। छः दिन में उन लोगों ने साथ में मिलके पैंतालीस कार्य कर लिया। अभी तो फिर हमारा कार्य बचा रह गया। तो अब बारी किसकी है? जो शुरू करता है उसी की बारी होती है। तो किसने किया था शुरू? फीमेल ने। तो फीमेल करेगी तो कितना हो जाएगा? एक दिन में आठ कार्य कर लेगी। तो इसने टोटल सात दिन में कितना कार्य कर लिया आपके? इतना कार्य कर लिया। ठीक है, अब बचा क्या आपके? तिरपन कार्य हो गए हैं, तो तीन कार्य और बचा। एक दिन में कितना कर रहा था? अब बारी किसकी है? आदमी की। तो एक दिन में सात कार्य कर रहा था। एक कार्य निकालने के लिए हम सात को कहाँ ले जाएंगे? दिन के बटे में। एक बटे सात दिन में वो एक कार्य कर रहा है, तो तीन कार्य के लिए दोनों में क्या करना पड़ेगा? मल्टीप्लाई। अगर नहीं समझ में आ रहा तो इसको समझने के लिए प्लेलिस्ट पड़ी हुई है हमारी compelete math की, उसमें आप लोग टाइम एंड वर्क जाकर देखिएगा, आपको बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो तीन बटे सात कार्य तीन दिन में कर लेगा वो, तो टोटल कितना हो जाएगा? सात दिन पहले किया था और इतना बाद में किया, तो सात सही तीन बटे सात कार्य सात दिन में कितना कार्य कर लिया उसने? छप्पन कार्य कर लिया। बात समझ में आ गई। ये रहा आपका, एक सेकेंड, क्वेश्चन कहाँ गया? एक सेकेंड रुकिएगा, पीडीएफ दूसरी लगानी पड़ेगी, एक सेकेंड रुक जाओ बस, है ना।
अब शुरू करते हैं, ठीक है। एक्चुअली क्या था कि आपकी पीडीएफ में मतलब कभी-कभी क्या होता है एरर की वजह से हट जाती हैं, ठीक है। तो अब शुरू कर लेते हैं हम लोग यहाँ से, ठीक है, यहाँ से शुरू कर लेते हैं आप लोगों की पीडीएफ को। सॉल्यूशन आपको मिल जाएगा, ठीक है। तो यहाँ से आपकी रोशनी थोड़ी सी तेज कर लो, ये हो जाती है, ठीक है, यहाँ से ये आ जाएगी। तो कितने क्वेश्चन हो गए थे आपके, दो तीन क्वेश्चन हो गए थे ना। हाँ ये हो गया था आपका, ठीक है। ये कैसे हुआ था ये आप लोगों को पता है, एक सेकंड रुकना, ठीक है। यहाँ से आपका आ जाएगा, यहाँ से ले लेते हैं, ठीक है, ये हो जाते हैं बढ़ के। तो इसका कितना आ रहा था आपका पाँच सौ चवालीस, ठीक है। पीडीएफ दूसरी लगाइए, वो वाली पीडीएफ में क्या था, ये चौबीस हज़ार आ रहा था आपके, सॉरी दो लाख चालीस हज़ार आ रहा था। ये कितना हो रहा था आपके, साढ़े सात दिन हो रहे थे। आगे चले हम लोग, हाँ ये रहा। अब आगे देखो, सोनाल कृति और प्रीति मिलकर एक कार्य को इतने दिन में करती हैं। सोनाल, कृति और प्रीति एक कार्य को छह दिन में करती हैं, जबकि कृति प्रीति समान कार्य को अलग अलग तीस और अठारह दिन में करती हैं। प्रीति कर रही है तीस दिन में, ठीक है, प्रीति कर रही है आपके कितने अठारह दिन में, तो टोटल कार्य कितना हो जाएगा लगभग नब्बे। छः से नब्बे काटो कितना हो जाएगा आपके, छः कम छः छः पंजे तीस, तीस से जाएगा तो जीरो जाएगा, तीन तीन नौ। इसकी क्षमता देखेंगे तो कितने हो जाएंगे, नौ दूनी पाँच आ जाएगी क्षमता। अब आपकी बची कौन, देखो ये तीनों मिलके कर रहे थे, आपकी एक बची है कौन सी, सोनल। तो सोनल की अगर हम क्षमता देखें तो कितनी हो जाएगी, तीनों की मिलकर पंद्रह है, तो इन दोनों की ऐड करके किसमें, इसमें से माइनस कर दो, पंद्रह में से आठ गए तो सोनल की क्षमता कितनी आ जाएगी, सात आ जाएगी। समझना बात को, क्षमता की बात कर रही हूँ, जो क्षमता है। अब कह क्या रहा है, तो सोनल अकेले समान कार्य को कितने दिनों में करेगी, कितना कार्य था आपके, नब्बे कार्य था, अकेले करेगी, क्षमता कितनी थी, सात थी, तो समय बता दो कितना आ जाएगा समय आपका, इतना आ जाएगा समय। किसका समय आया, ये सोनल का समय है, किसका, सोनल का समय है। तो कितना है, नब्बे बटे सात, जो कि ऑप्शन चौथे में है, ठीक है। आई होप आपको समझ में आ गया होगा, इसे करके देखिए आप लोग। अब देखो क्या हुआ, एक दुकानदार ने नौ रुपये प्रति दर्जन की दर से इतनी चॉकलेट खरीदी, यदि वह उन सभी चॉकलेटों को एक रुपये दर, एक रुपये प्रत्येक पर बेचती तो उसका लाभ बताओ। अच्छा, आप लोगों को एक बात समझ में आ रही है, उसने नौ रुपये में एक दर्जन यानी बारह खरीदी। अब इसका कोई मूल्य नहीं है, बस बराबर क्वांटिटी, इतनी खरीदी गई तो इतनी ही बेचेगी। जब ऐसा क्वेश्चन आता है जितनी खरीदी उतनी ही बेच रही है क्वांटिटी बराबर करने के लिए, तो क्या हम सीधे ही क्वांटिटी बराबर ना करें? जैसे हमने कहा था तीन हज़ार रुपये की कोई चीज़ खरीदी, तीन हज़ार की ही बेची, सॉरी इतनी, सॉरी तीन सौ चीज़ें खरीदी, तीन सौ बेची, तो हम क्या कर लेते, एक भी मान सकते, एक खरीदी एक बेची, ऐसा भी मान सकते हैं, क्योंकि क्वांटिटी बराबर होनी चाहिए, तब जाके हम रुपये का हम प्रॉफिट या लॉस देखते हैं, ठीक है। तो क्या हो जाएगा, नौ रुपये में उसने कितनी खरीदी थी, बारह खरीदी थी, ठीक है। तो तीन तिया नौ, तीन चौके बारह, तीन रुपये में उसने कितनी खरीदी, चार खरीदी। ये क्या है आपका कॉस्ट प्राइस है, ठीक है। एक रुपये में एक के हिसाब से बेची, एक रुपये में कितनी बेच दी उसने, एक बेच दी। पर हमें क्या चाहिए है, क्वांटिटी बराबर होनी चाहिए। ये क्या है, वस्तु है, ये क्या है आपकी वस्तु है, तो उसने कितनी, चार बेची है, तो यहाँ चार लेके आओ, तो यहाँ पे भी क्या होगा, चार का मल्टीप्लाई होगा। मतलब तीन रुपये में चार खरीद रहा था और चार रुपये में चार बेच रहा है, प्रॉफिट कितने का कर रहा है वो, एक का कर रहा है। कितने का प्रॉफिट कर रहा है, एक का। तो बस यही तो हमसे पूछ रहा है, तो उसका लाभ बताओ। तो एक का लाभ हुआ, कितने पर हुआ, कॉस्ट प्राइस पे होता है। कितने रुपए की खरीदी थी, तीन रुपए की खरीदी थी। प्रॉफिट के परसेंटेज के लिए सौ का मल्टीप्लाई करते हैं, तो कितना आ जाएगा इसका सबको पता होगा, तैंतीस सही एक बटे तीन प्रतिशत होता है। क्योंकि ये जब हम कंप्लीट चैप्टर करा रहे थे परसेंटेज बहुत अच्छे से बताया था कैसे होता है, ठीक है। आगे चले हम लोग, यहाँ देखो 1845 में कौन सी सबसे छोटी संख्या जोड़ी जाए ताकि यह जो है इतने सबसे विभाज्य हो जाए। तो ऐसी कौन सी संख्या है? तो यहाँ देखो एक चीज, 1845 है, यानी इन सबसे विभाज्य है, इसका मतलब है तीन से भी विभाज्य होगी, चार से, पाँच से, छह से। अच्छा तीन से विभाज्य है क्या? ये देखो तीन से विभाज्य के लिए कहते हैं अगर इन सभी संख्याओं का सम तीन से डिवाइड होगा तो ये संख्या भी तीन से डिवाइड होगी। आठ और कितने होते? आठ और एक नौ, यानी ये कट जाएगा तीन से। चार और पाँच नौ, तीन से कट जाएगा, है ना, तीन से कट रहा है। चार से कट रहा है क्या? नहीं, चार से कटने का मतलब है जो लास्ट की संख्या है, लास्ट की दो संख्या है वो चार से डिवाइड होनी चाहिए। तो क्या चार से डिवाइड हो रहा है यहाँ पे? नहीं हो रहा है। पाँच से हो रहा है, छः से, छः से नहीं हो रहा, क्योंकि छः से होने का मतलब तीन और दो से होना चाहिए। तो लास्ट की ऐसी या तो यहाँ जीरो हो जाए, है ना, या यहाँ क्या होना चाहिए, यहाँ जीरो होना चाहिए, या तो पाँच कम हो जाए या पाँच ज़्यादा हो जाए। तो कम की तो वो बात कर ही नहीं रहा है, जोड़ने की बात कर रहा है। तो यहाँ इनमें से कौन सी संख्या जोड़ी जाए? अगर बारह जोड़ी जाएगी तो यहाँ कितना हो जाएगा? सात, यानी ये नहीं जोड़ सकती। तीन जोड़ी जाएगी तो कितनी हो जाएगी? आठ। आठ करेंगे तो अड़तालीस हो जाएगा, अड़तालीस में चार का <clears throat> डिवाइड हो सकता है। क्या कहा है सब, इसमें कहा है कौन सी सबसे छोटी संख्या जोड़ी जाए, तो कितना हो जाएगा आपके अड़तालीस, चार से जाएगा, चार एकम चार, चार दूनी आठ हो जाएगा। क्या ये आपके जब अड़तालीस होगा छः से जाएगा, छः से जाएगा, दो से जाएगा, बिल्कुल जाएगा। यानी कब उसने कहा था कौन सी सबसे छोटी संख्या जोड़ना चाहिए ताकि ये किससे इससे डिवाइड हो जाए, ठीक है। इतनी बात समझ में आ रही है। अगर अब देखो इसकी बात, ये तीन से छह से हो रही है, क्या पाँच से हो जाएगी? अगर अड़तालीस होगा तो बिल्कुल नहीं होगी, यानी ये कैसा हो जाता है, कैंसिल हो जाता है। अब देखो नौ जोड़ेंगे तब भी नहीं होगा, तो बचा कौन, पंद्रह। अगर पंद्रह इसमें ऐड कर देते हैं तो पाँच पाँच दस और एक कितना हो जाएगा, पाँच और एक छः, अठारह सौ साठ। चेक करो, ये चार से भी डिविजुअल है, ये किससे, तीन से भी डिविजुअल है, ये किससे, पाँच से भी डिविजुअल है और ये छः से भी डिविजुअल है। यानी क्या जोड़ेंगे हम, पंद्रह जोड़ेंगे, ठीक है। बस इसी तरीके से हमें क्या करना है, पेपर में सॉल्व करना है। यदि एक प्राकृतिक संख्या पाँच छः सात से विभाजित तो विभाजित करने पर प्रत्येक स्थिति में उसमें चार शेषफल बचता है, तो तीन अंकों की सबसे छोटी संख्या बताओ। तो इसका मतलब क्या है, हमें इसका क्या निकालना है, एलसीएम। तो एलसीएम में कुछ लेने लायक है नहीं है, तो सीधे मल्टी मल्टीप्लाई करो, पाँच छः के तीस, तीस आते इक्कीस, कितना हो जाएगा दो सौ दस। चार शेषफल बच रहा था तो चार जोड़ दो तो कितना हो जाएगा, चार सौ चौदह हो जाएगा। आंसर क्या हो जाएगा आपने, दो सौ चौदह हो जाएगा, ठीक है। बहुत ही आसान तरीके से हो गया। आगे चले, एक फल विक्रेता एक सौ पचास रुपये, नब्बे रुपये, पचहत्तर रुपये किलोग्राम भाव वाले संतरे को खरीदता है। तीन अलग अलग कीमतों वाले संतरों को क्रमशः इतने अनुपात में मिलाकर उसके उसके ऊपर चालीस परसेंट का लाभ चाहता है। तो उसने क्या किया, इसे मिलाया चालीस के हिसाब से, एक सौ पचास को चार में मिलाया, ठीक है। नब्बे को किसमें मिलाया, पाँच में मिलाया, नब्बे गुणा पाँच आ जाएगा।
कभी कभी हम कहते हैं कैलकुलेशन बहुत हार्ड है। जब आपको लगे कैलकुलेशन सरल है और सीधे क्वेश्चन है तो इसे ट्रिक से ना जाकर सीधे ही करना चाहिए। देखो बिल्कुल जल्दी आ जाएगा। पिचहत्तर का गुणा छः में करेंगे, किसका? पिचहत्तर गुणा छः। तो भाव मिक्स हो गया, इनका एवरेज पूछा है तो एवरेज के लिए हम क्या करते हैं, जितने रेशियो में मिलाया है उन सब का डिवाइड दे देते हैं। तो कितना आ जाएगा आपके चार और छः दस और एक पंद्रह आ जाएगा। निकाल लो जब दो लोग पंद्रह चौके साठ होते हैं तो छः सौ प्लस नौ पॉइंट पैंतालीस हो जाएगा। ये जब करोगे तो चार सौ पचास होगा, ऐड कर लो कितना हो जाएगा, तो कितना हो जाएगा नौ सौ पंद्रह सौ, पंद्रह सौ यहाँ आ जाएगा, अपॉन में पंद्रह आ रहा है। ये क्या आ गई, वो संख्या आ गई, क्या हो गई संख्या। सेलिंग प्राइस हमसे पूछ रहा है कितने विक्रय मूल्य, और उस पर क्या कर रहा है, चालीस परसेंट का लाभ चाहता है। चालीस परसेंट का लाभ मतलब एक सौ चालीस चाहता है, तो इससे सौ से सौ कट जाएगा, पंद्रह से पंद्रह कट जाएगा, एक सौ चालीस रुपये पर केजी के हिसाब से बेचेगा। एक सौ चालीस रुपये पर केजी के हिसाब से क्या कर देगा, वो बेच देगा। क्या इतनी बात समझ में आ रही है? एवरेज पूछा है, सबको मिला के पूछा सेलिंग प्राइस। तो आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा। आगे चले हम लोग। कह रहा है समलंब चतुर्भुज में सम्मुख समांतर भुजाओं की लंबाई इतनी दे रखी। अब समलंब चतुर्भुज होता कैसे है, कुछ इस तरीके से होता है। ये क्या होती है, समांतर भुजाएं, एक दूसरे के क्या होती हैं, समांतर। इसमें ये आठ है और ये कितनी है, बारह दे रखी है। इन दोनों के बीच की दूरी देखी जाए तो कितनी दे रखी है, सोलह दे रखी है। ठीक है, अब समलंब चतुर्भुज का एरिया कैसे निकालते हैं आप लोगों को पता है क्या? पता है कैसे निकालते हैं चतुर्भुज का एरिया? एक बटे दो समांतर भुजाओं का योग आठ प्लस बारह मल्टीप्लाई उनके बीच की दूरी सोलह। ठीक है, तो यहाँ लिख लो चाहे वन बाई टू और समांतर भुजाओं का योग, समांतर भुजाओं का योग है ना, मल्टीप्लाई आ जाती है उनके बीच की दूरी। ठीक है, तो यही यहाँ पे हो जाएगा, दो से काट दो, दो अट्ठे सोलह, सीधे सीधे आठ आ जाएगा, एरिया निकल आएगा आपका। ठीक है, आठ और ये कितना हो जाएगा बीस, आठ दूनी होते हैं सोलह, एक सौ सेंटीमीटर स्क्वायर है ना। तो आपका कितना आ जाएगा एक सौ साठ सेंटीमीटर स्क्वायर आपका आंसर हो जाएगा। आगे चले हम लोग, ठीक है, देखो जब तक आपका नेट नहीं चल रहा है compelete math की क्लास अभी रहने देते हैं, है ना। अगर आप लोग कहो कि रिकॉर्डेड भी मैम डाल दो कंप्लीट क्लास, compelete math की क्लास, तो हम डाल देंगे, वरना क्या करते हैं compelete math अभी रहने देते हैं। दो क्लास आपकी बहुत ज़रूरी है, जो कि पेपर वो मैं आपके रेगुलर रख रखती हूँ। अगर जैसे ही नेट चलेगा आपकी compelete math की भी क्लास चलने लगेगी और बाकी आपकी यूपी पुलिस की भी क्लासें हम करने लगेंगे। अभी ये आपकी रेगुलर चल रही है, इससे बच्चे जुड़े हुए हैं, तो मैं नहीं चाहती उनका नुकसान हो, इस वजह से इनको क्या रखते हैं, रेगुलर रखते हैं। ठीक है, तो आगे देखें हम लोग, कह रहा है एक राशि का भुगतान इतने लाख रुपए में प्रत्येक दो वार्षिक किस्तों को चुकाया जाता है। जो ब्याज की दर कितनी है, इतनी दे रखी है। ठीक है, तो वार्षिक रूप से उधार ली गई राशि बताओ। ठीक है, ये कितनी थी आपकी किस्त थी, दो वर्षों में चुकाई जा रही है। दर कितनी दे रखी है, छः परसेंट है ना। छः परसेंट का मतलब आप लोग जानते ही हो कितना होगा। ठीक है, इसे तोड़ो मत, सीधे रखो तो आसानी हो जाएगी आपको, या तो फिर तोड़ लो। छः परसेंट का मतलब है तीन बटे पचास, है ना? तो तीन से पचास से कितनी हो गई है? तिरपन हो गई, ठीक है? तो दूसरी साल में जब जाएगी पचम कितनी हो जाएगी? पच्चीस सौ हो जाएगी। ये इसका स्क्वायर करो, तिरपन का स्क्वायर सब लोग जानते होंगे, पचम पच्चीस हो जाएँगे, तीन तीन नौ हो जाएगी, है ना? पाँच थ्री पंद्रह होते हैं, पंद्रह दूनी तीस हो जाएगा, यहाँ ऐड कर देते हैं, नौ हो जाएगा, ज़ीरो हो जाएगा, आठ, अट्ठाईस सौ नौ हो जाएगा। कितना हो जाएगा? अट्ठाईस ज़ीरो नौ हो जाएगा, ठीक है? तो ये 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 पहले साल की किस्त थी, ये सेकंड ईयर्स की किस्त है, तो ये भी कितनी हो जाएगी? यही हो जाएगी, मतलब तिरपन, इसमें भी मल्टीप्लाई करना पड़ेगा हमें। तो यहाँ पे भी किसका मल्टीप्लाई करेंगे हम लोग? तिरपन का। जब इसमें तिरपन का मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना आ जाएगा आपके? ये किस्त है, किस्त आपकी कितनी दे रखी है? इतनी। ये रियल की किस्त दे रखी है, ये इसमें निकली है हमारी रेशियो में किस्त निकली है, तो ये मूलधन है हमारा, ये क्या हो जाती है आपकी? किस्त हो जाती है, ये प्रत्येक किस्त है। तो जब हम यहाँ जोड़ेंगे तो टू एट ज़ीरो नाइन ये क्या हो जाएगी? प्रत्येक किस्त, ठीक है, किस्त। इसे जोड़ लो तो कितना हो जाएगा आपके, जब यहाँ यहाँ कर लेते हैं मल्टीप्लाई, ठीक है, एक सेकंड रुक जाओ, कितनी हो जाएगी यहाँ जब हम देखेंगे इसके लिए, तो जीरो तो ऐसे ले तो पाँच थ्री पंद्रह हो जाएँगे, पचम पच्चीस एक छब्बीस, इससे और इसे जोड़ लो तो जीरो में जीरो जोड़ेगा तो कितना जीरो आ जाएगा, पाँच में जीरो जोड़ेगा पाँच आ जाएगा, पाँच और पाँच कितने होते हैं दस, ये कितना हो जाएगा पचास, इतना हो जाएगा। बात समझ में आ रही है, है ना? एक बार और चेक कर लेते हैं, पाँच थ्री पंद्रह है ना, और आ जाएगा पाँच थ्री पंद्रह हो जाएगा, और पचम पच्चीस, एक छब्बीस होना चाहिए था यहाँ, छब्बीस, ठीक है, छब्बीस हो जाएगा। तो अब आ जाएगा जीरो का जीरो, पाँच का पाँच, पाँच और छः ग्यारह होते हैं, ठीक है, ग्यारह हो जाएंगे आपके, तो एक आ जाएगा, अब आ जाएगा दो दो चार और एक पाँच हो जाएगा, ठीक है, यहाँ से। तो हमें इसकी वैल्यू कितनी दे रखी है, इतनी दे रखी है, हम कह सकते हैं वन टू ट्रिपल जीरो की वैल्यू, ये किसकी वैल्यू है आपकी, टू एट जीरो नाइन की वैल्यू है, चाहिए किसकी, फाइव वन फाइव जीरो की वैल्यू चाहिए है, ठीक है, यानी मूलधन इतना चाहिए है। तो अब आप लोग आई होप सो सॉल्व कर लोगे कि कितना आ जाएगा। जीरो तो चल ही रहे हैं यहाँ से, ये कितने बार आया है, तिरपन का मल्टीप्लाई करके आया है, कितने का, तिरपन का मल्टीप्लाई करके आया है ना, डबल बार तिरपन का मल्टीप्लाई किया तो हमारा इतना आ गया। आप लोग काट लोगे तो आराम से क्या आ जाएगा आंसर, इतना आप लोग कर लोगे, ठीक है, कैलकुलेशन थोड़ी ज़्यादा है तो इसे आप लोग कर लीजिएगा, आपका मूलधन निकल आएगा, ठीक है। एक बार लगभग हम देख लेते हैं कितना निकल आएगा मूलधन।
कितना है, अगर हम इसे कितना मान लें, तीन के आसपास, तीन चौके बारह होते हैं, चार पंजे बीस, ठीक है, तो लगभग बीस के आसपास आना चाहिए। तो ये तो नहीं होगा, ये नहीं होगा, इसमें से और इसमें से होगा, ठीक है, थोड़ा सा ज़्यादा होगा बीस से, तो आपका होना तो ये चाहिए, कितना होना चाहिए आपका, ये होना चाहिए, ठीक है। लगभग हम जब exam में बैठेंगे तो बिल्कुल यही तरीका होना चाहिए आपका। एक सेकंड रुक जाइएगा। हाँ, तो लगभग कितना हो जाएगा आपका, इतना हो जाएगा। कैसे निकालोगे, लगभग अगर हम इसे तीस मान लेते हैं ना, तीस मान लेते हैं तो तीन हो जाएंगे आपके, ठीक है, जीरो, तीन जीरो हो जाएंगे, तीन से जाएगा तीन चौके बारह, है ना, चार पंजे बीस, थोड़ा सा ऊपर है तो बाईस के आसपास चला जाएगा, ठीक है। ये थोड़ा ज़्यादा है, बाईस से थोड़ा ऊपर, सॉरी बीस से थोड़ा ऊपर होगा तो ये हो जाएगा। लगभग पी मूलधन कितना निकल आएगा आपका, बाईस नौ एक सात चार। चाहो तो कैलकुलेशन करके देख लेना, थोड़ा सा रिस्क आपको लेना पड़ेगा, ठीक है। आगे चले, यहाँ से देखो क्या कह रहा है। एक एक हवाई जहाज एक निश्चित दूरी को इतने किलोमीटर प्रति घंटे की गति से तीन घंटे में तय करता है, तो उसी दूरी को इतने घंटे में तय करने के लिए उसकी उसकी उड़ान बताओ, मतलब चाल पूछ रहा है। तो यहाँ से हम क्या निकाल सकते हैं इसकी डिस्टेंस। डिस्टेंस क्या होती है, चाल गुणा समय, चाल गुणा समय, तीन हो जाएगा, जीरो हो जाएगा, तीन एकम तीन पाँच पंद्रह, इतने किलोमीटर डिस्टेंस है। इसी डिस्टेंस को किसने पार किया है, इसने किया है, ठीक है। तो कितने समय में किया है, साढ़े दस घंटे में किया है। तो पाँच धाम पचास और इक्यावन आ जाएगा, इक्यावन ऊपर कौन आ जाएगा, पाँच आ जाएगा। तो यहाँ से स्पीड निकल आएगी, न्यू वाली स्पीड निकल आएगी आपकी, ठीक है, स्पीड बराबर इतना। तो इक्यावन से तीन बार कर लोगे तो तीन से ये कट जाएगा, पाँच थ्री पंद्रह सौ, एक सौ पचास किलोमीटर पर आवर से आपकी क्या आ जाएगी, स्पीड आ जाएगी। अब देखो क्या रहा है, जिया को एक बिल तीस प्रतिशत और दस प्रतिशत की छूट मिलती है ना, जिया को एक बिल पर, ठीक है, दो छूटें मिली हैं, उसने कहा कुल छूट बताओ, तो हम क्या लगाते हैं सक्सेसिव, तीस प्लस दस माइनस के तीस गुणा दस बटे सौ आ जाता है। दो जीरो से दो जीरो कटेंगे, ये चालीस माइनस तीन मतलब कि कितना आ जाएगा, सैंतीस प्रतिशत, ठीक है। जब आप इसे कर रहे होंगे तो सीधे माइंड में करना है, तीस और दस चालीस, चालीस में से तीन गए तो सैंतीस, ठीक है, सैंतीस प्रतिशत आपकी क्या मिल जाएगी, छूट मिल जाएगी, ठीक है। आगे चले हम लोग, अब क्या एक गोलार्ध का आयतन, ठीक है, एक गोलार्ध है मतलब अर्ध गोला, उसका आयतन तीन इकाई त्रिज्या वाले गोले के आयतन का कितनी, इतने आ, गोले के आयतन, ये भी पूरा गोला है, समझ में आ रही है। गोलार्ध का मतलब होता है अर्ध गोला और गोले का मतलब होता है पूरा गोला, उसका कितना है, बत्तीस गुना है। तो गोलार्ध का व्यास बताओ, तो हम कर लेंगे, इसका आयतन निकालें तो टू बाई थ्री पाई आर क्यू ले लेते हैं। गोले का कितना होता है? चार बटे तीन पाई आर क्यू. और इस गोले का कितना है? बत्तीस गुना, तो बत्तीस का तो मल्टीप्लाई करेंगे ही, और तीन है, तीन का क्या हो जाता है? क्यू हो जाता है। अच्छा, ई, पाई से पाई कट जाएगा, तीन से तीन कट जाएगा। अब देखो दो आर क्यू है आपका, दो से काटो दो कम दो, दो छः बारह होते हैं, गुणा चार हो जाएंगे, ठीक है। तीन तिया नौ त्री कितने होते हैं? सत्ताईस होते हैं। चार चौक सोलह होते हैं आपके, तो चार ये निकल आएगा, तीन ये निकल आएगा, ठीक है। तो रेडियस कितनी निकलेगी जब हम क्यूब में लेंगे, क्यूब में लेंगे तो आर इक्वल टू कितना हो जाएगा? बारह। व्यास जो होता है, डायोमीटर क्या होता है? टू आर के बराबर होता है, तो डायोमीटर हो जाएगा टू इंटू ट्वेल्व, मतलब कि चौबीस, चौबीस हो जाएगा। कितना हो जाएगा आपका? चौबीस। आंसर समझ में आ गया ये कैसे निकालना है हमारे लिए। आगे चलें, यहाँ देखो तेरासी तो आठ हज़ार तीन सौ पर दस परसेंट के वार्षिक ब्याज की दर पर दो वर्षों के रूप में चक्रवृद्धि ब्याज हुए चक्रवृद्धि ब्याज और साधारण ब्याज के बीच अंतर बताओ। अंतर जो होता है, डिफरेंस हम अगर निकालते हैं तो मूलधन आता है गुणा दर बटे सौ और स्क्वायर, इससे एक जाएगा आपके तेरासी रहेगा, तेरासी सौ बटे वन बाई टेन हो जाएगा, तो सिर्फ तेरासी आ जाएगा। कितना आ जाएगा आपके? तेरासी आ जाएगा, ठीक है। तो डिफरेंस कितना आया, मतलब अंतर कितना आ गया आपका दोनों का, एट्टी थ्री है ना। मतलब हम कह सकते हैं C I C I two minus S I two है ना, बराबर इतना आ गया, ठीक है। अब देखो आठ संख्याओं का औसत चौबीस है, यदि इन संख्याओं में से एक संख्या हटा दी जाती है, ठीक है, तो औसत बाईस हो जाता है। अब हटाई गई संख्या का औसत बताओ। अच्छा, टोटल आठ संख्याएं थी, ठीक है, आठ में से एक हटाई गई है आपकी, ना, औसत कितनी थी? चौबीस थी, टोटल चौबीस था, हटाया गया। हटाया गया का मतलब है एक वो जो गया है वो क्या हो जाएगा, ले जाएगा। अब चौबीस से कितना हो गया आपके, बाईस हो गया, यानी दो कम गया है, मतलब ये जो चौबीस में से जाएगा, जो जाएगा, ठीक है, जाएगा, कितना ले जाएगा आपके, दो कम हुआ है। अब कितनी रह गई आपकी, सात, सात रह गई, और कितने, सात का और दो के हिसाब से ले जाएगा, ठीक है। सात जो जा, सात जो बचे हैं, ठीक है, तो हटाई गई संख्या ज्ञात कीजिए। चौबीस में से एक गई तो दो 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 जो है सब में से दो दो ले गई, सात दूनी कितनी, चौदह ले गई, ठीक है। समझ में आ गई बात। एक सेकंड रुको, यहाँ आएगा आपका बाईस, ठीक है, कितना आएगा बाईस, क्योंकि जाने वाले की पूछ रहा है, जब जाने वाले की पूछता है तो जो अब बचा है औसत कितना बचा है, औसत बाईस बचा है, कितना ले गया है, चौदह ले गया है, तो अब टोटल करो कितना, छत्तीस। तो जाने वाले की जो एवरेज एज रही होगी, कितनी रही होगी? छत्तीस रही होगी। कितनी रही होगी? छत्तीस। हमेशा याद रखना जो बचा हुआ औसत है वो प्लस जितना कम हुआ है, कितना कम हुआ? दो कम हुआ है, तो अब बचे कितने हैं? सात, मतलब सात में से दो दो के हिसाब से वो ले गया, सात व्यक्तियों की दो दो उम्र ले गया है ना। तो, तो टोटल कितनी हो गई? मान लो आपके सात व्यक्ति थे, एक दो तीन चार पाँच छः सात, इसकी भी दो ले गया, इसकी भी दो ले गया, इसकी भी दो ले गया, तो इन सब की दो दो करके जोड़ लोगे ना तो कितनी हो जाएगी? चौदह। तो बाईस तो वो है ही, बची ही है, प्लस इतनी और ले गया यानी छत्तीस हो जाएगा, ठीक है। एक व्यक्ति धारा की दिशा में इतने किलोमीटर इतने घंटे में करता है तय, बोट प्लस स्पीड, जो धारा की दिशा में होती है, धारा का मतलब ये धारा बह रही है, ठीक है, ये धारा बह रही है, धारा की दिशा में जब जाते हैं तो बोट की स्पीड और ये जो जा रही जो धारा है इसे क्या कहते हैं? स्ट्रीम, दोनों की स्पीड ऐड हो जाती है। जब उसी जिस दिशा में धारा जा रही है उसी दिशा में अगर कोई व्यक्ति या बोट जा रही है तो उनकी स्पीड जुड़ जाती है। तो इतने किलोमीटर इतने घंटे में तय करती है, मतलब छियासठ बटे छः, मतलब ग्यारह किलोमीटर पर अवर में वो पहुंच जाता है। अगर धारा के विपरीत जाता तो बहत्तर घंटे, बहत्तर किलोमीटर कितने घंटे में तय करता? आठ में, तो आठ नाम बहत्तर हो जाता तो नौ आ जाता, नौ किलोमीटर पर आवर आ जाता, ठीक है। अब कह रहा धारा की चाल बताओ, किसकी पूछ रहा है? धारा, धारा मतलब स्पीड होती है, ठीक है। बोट की चाल मतलब नाव की जो चाल होती है, नाव की चाल उसे बी से डिनोट करते हैं, और जो धारा की चाल होती है उसे किससे? एस से। एस की चाल हमसे पूछ रहा है, जब एस की चाल पूछ रहा है तो इनको घटाओ, घटाओ, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, ये दोनों कट जाएंगे, ये टू हो जाएगा, ये कितना हो जाएगा? टू, दो से दो जाएगा तो एस इक्वल टू एक किलोमीटर पर आवर निकल आएगा। कितना आ जाएगा? एक किलोमीटर पर आवर। अगर कहता बोट की निकालो तो दोनों को जोड़ देते, एस से अगर घट जाता ये बीस हो जाता, तो बोट की कितनी निकल के आती? दस किलोमीटर पर आवर हो जाती। कितनी आ जाती? दस आ जाती, ठीक है। आगे चले हम लोग, यहाँ देखो एक विशेष वर्ष में विपिन का औसत मासिक व्यय इतना था ना, मासिक व्यय पहले चार महीने में, पहले चार महीने में सिक्सटी टू फाइव जीरो था। फिर कह रहा अगले चार महीने में औसत कह रहा है इतना व्यय, इतना खर्च हो रहा था, इतना था। फिर कह रहा है शेष महीने, अब शेष कितने महीने बचे? शेष चार महीने बचे, कितने? चार। शेष महीने के दौरान उसने एक्स रुपए खर्च किए, कितने एक्स रुपए खर्च किए। अब कह रहा है यदि वर्ष में कुल इतना बचाता है सेविंग पूरे लास्ट बारह महीने में, यानी बारह महीने में वो कितनी सेविंग कर रहा है? ये पंद्रह हजार की सेविंग कर रहा है, ठीक है। और उसका मासिक वेतन इतने रुपए है, कितना है? नौ हजार है। अच्छा, तो यहाँ से हम इतना कर सकते हैं कि उसने सेविंग इतनी की है और इतना बचाया, तो एक महीने में कितना किया होगा? अगर हम एवरेज निकालें तो ती चौके बारह, ती पाँचे पंद्रह, ठीक है, जीरो जीरो आ जाएंगे आपके, चार से चार एकम चार, चार दूनी आठ, इतना। यानी एवरेज क्या रहा होगा एक महीने का, उसने इतना खर्च किया होगा। इतनी बात समझ में आ रही है, उसने इतना खर्च किया होगा और मासिक वेतन महीने में उसने कितना कितना कर लिया, इतना बचा लिया, ठीक है, इतना क्या किया उससे मिलता है। तो इसमें से जो ये है, ये क्या है आपकी आय है, ये क्या है सेविंग। तो खर्चा निकालने के लिए क्या करते हैं हम, जो आय होती है उसमें से क्या हटा देते हैं, इसे हटा देते हैं। ये क्या हो जाएगी अब आपकी एक्सपेंडिचर, जो मिलेगा हमारा वो क्या हो जाएगा, एक्सपेंडिचर हो जाएगा। क्या हो जाएगा, एक्सपेंडिचर। तो एक्सपेंडिचर कितना रहा एक बार चेक कर लेते हैं हम लोग। जीरो हो जाएगी, दस में से पाँच जाएंगे, पाँच बचेंगे, यहाँ बचेंगे कितने आपके पाँच, पाँच में से दो गए तीन बचेंगे, यहाँ सात, मतलब कितना बचा आपके तिहत्तर सौ पचास। ये एक्सपेंडिचर है एवरेज, ठीक है, एवरेज बची। अच्छा देखो इसने चार महीने में इतना खर्च किया है, इसने इतना किया है। अगर हम देखें तो इससे ये कितना कम है, ये देखो और ये देखो, तो उन दोनों को इसमें से घटा देंगे तो ये वाली हमें एवरेज स्पीड मिल जाएगी। समझ में आ रही बात, क्योंकि हम एवरेज बीच का रखते हैं, टोटल मिल रहा है। तो देखो कितना ज़्यादा है, जीरो का जीरो रहेगा। यहाँ से रुको एक सेकेंड, इसे एक क्या एक्सपेंडिचर निकल के आया है, समझ में रख बात, ध्यान रखना क्या निकला है एक्सपेंडिचर, ठीक है। तो कितना ज़्यादा है, जीरो ज़्यादा है, पाँच का पाँच जाएगा तो जीरो हो जाएगा, तीन में से दो क्या एक जाएगा, एक ग्यारह सौ ज़्यादा है, ठीक है, इतना ही आ रहा है। इसमें देखो कितना ज़्यादा है आपके, जीरो ज़्यादा है, जीरो सॉरी पाँच ज़्यादा है, तीन तेरह में से आपके पाँच जाएंगे है ना, तो यहाँ से तीन में से नहीं जाएगा तो तेरह में से आपके क्या कर देंगे हम लोग, पाँच, तो कितना बचेगा, आठ बचेगा। अब बचे छः, छः छः इतना ही रहेगा, ठीक है। कुछ मिस्टेक तो नहीं हो रही, एक मिनट चेक करते हैं। तिहत्तर सौ आ रहा है ना, छियानवे से बारह सौ गए तो जीरो का जीरो आ गया, पाँच आ जाएगा, पाँच में से दो गया तीन आ जाएगा, है ना। अच्छा अच्छा यहाँ आठ आएगा, कितना आएगा आपके, आठ आएगा, है ना। पाँच था, पाँच में से दो गया तो तीन तो बचा ही, यहाँ आ, कितना आ जाएगा आपके, नौ में से एक गया आठ, कितना बचेगा आठ, तो यहाँ कितना हो जाएगा इक्कीस, है ना। तो अब यहाँ देखो, यहाँ सही होना चाहिए, देखो एक सेकंड,
रोटी की सेक ली बना दे यार।
तो यहाँ देखो ये कितना ज़्यादा है, जीरो पाँच, तेरह में से पाँच गए तो कितने आ जाएंगे आपके, आठ आ जाएंगे, है ना। तेरह में पाँच गए आठ आ जाएंगे, बचे सात में से एक अठारह सौ। अच्छा इन दोनों को जोड़कर इसमें से घटा देंगे तो तीसरा वाला आराम से निकल आएगा ना, इक्कीस अठारह, ये क्या हो रहा है आपके ज़्यादा बैठ रहे हैं ना, ज़्यादा बैठ रहे हैं इनसे, तो कितना हो जाएगा पाँच जीरो। टोटल कितना हो रहा है तीन पाँच नौ तीन, और किससे है, इससे ज़्यादा है, ठीक है, किससे, इससे, इससे क्या हो रहे हैं ये ज़्यादा हो रहा है, मतलब हम ऐड करेंगे आठ तीन, कितना हो जाएगा आठ तीन पाँच जीरो, तीन का तीन पाँच का पाँच दस हो जाएगा, दस तेरह हो जाएंगे, आठ और पाँच ग्यारह बारह, कितना हो जाएगा बारह, ये रहा है ना, तो कितना आ जाएगा आपके, ये जीरो था आपके, ठीक है, थोड़ी सी मिस्टेक हो रही है बस, यहाँ से कितना हो जाएगा इतना हो जाएगा, ठीक है। आगे चले एक बार फिर से समझ लो, चार महीने का खर्चा, ये खर्चा निकल के आ रहा था, चार महीने का एवरेज खर्चा इतना है, अगले चार महीने का इतना है, तो अब जो शेष बचा, शेष कितने महीने बचे चार, उसका खर्चा इतना था, टोटल खर्चा कितना निकला इनका, ये टोटल खर्चा है, कुल खर्चा है ना। और कैसे निकाला ये भी आप लोगों ने देखा कि हमारे जो महीने की बचत थी वो पंद्रह हजार थी, ठीक है, तो एक महीने की बचत कितनी आई एवरेज में देखी तो इतनी आई, टोटल आय कितनी थी इतनी, जब इसे घटा दिया तो हमारा टोटल खर्चा मिल गया, कुल खर्चा मिल गया, तो कुल खर्चे से कुल जो खर्चा है इससे इतना ज़्यादा है और इससे इतना ज़्यादा है, ठीक है, यानी इससे क्या है ज़्यादा है, ज़्यादा वाली संख्या इसमें क्या कर देंगे जोड़ देंगे, जब दोनों को जोड़ा तो इसका खर्चा निकल आया, कितना निकला एक सौ तेईस, ठीक है, तो ये आ जाएगा आपके बारह हजार तीन सौ। आगे चले हम लोग, कह रहा है एक सह शिक्षा विद्यालय के छात्रों की संख्या तीन, तीन हजार, ठीक है, एक जो विद्यालय है उसमें सह शिक्षा विद्यालय की जो संख्या इतनी है, यदि विद्यालय में लड़कों और लड़कियों की संख्या का अनुपात इतना है, यानी बॉयज और गर्ल्स का जो रेशियो है फोर रेशियो वन है, टोटल कितना हो जाता है फाइव, ठीक है। और क्या कह रहा है, लड़कों और लड़कियों का मध्य अनुपात क्या होगा, यह देखते हुए कि स्कूल में केवल लड़के और लड़कियां हैं, ठीक है, सिर्फ इतना देखना है, टोटल संख्या पाँच है और पाँच की कितनी दे रखी है आपको तीन हजार दे रखी है, तो एक की कितनी हो जाएगी पाँच छः के तीन छः सौ, तो यहाँ एक की वैल्यू छः सौ है, एक की कितनी है आपकी छः सौ है, तो बॉयज़ और गर्ल्स निकाल सकते हैं। बॉयज़ कितने हैं चार, तो चार को यहाँ डबल कर दो, छः सौ का गुणा कर दो, चार छः चौबीस सौ हो जाएगी। यहाँ सीधी छः सौ को मल्टीप्लाई करोगे तो ये कितनी हो जाएगी छः सौ। इनका क्या निकालना है मध्य अनुपात, मध्य अनुपात जब निकालते सबको पता है मध्य अनुपात क्या होता है, रूट में ए इंटू बी होता है, तो यहाँ रूट में कर लो चौबीस सौ और छः सौ, ठीक है। यहाँ कितना हो जाएगा सौ तो बाहर आ ही जाएगा, छः चौक चौबीस होते हैं, छः चौक चौबीस, छः यहाँ है, छः यहाँ है, छः बाहर आ जाएगा। चार के लिए टू से बोलो, चार छः दूनी कितने होते हैं बारह सौ, मध्य अनुपात कितना आ जाएगा आपके बारह सौ हो जाएगा। समझ में तो आ रहा है ना किस तरीके से हमें करना है। आगे चले हम लोग।
आगे देखो, यदि तेल का मूल्य 25 प्रतिशत बढ़ जाता है, मूल्य जो है 100 से कितना हो गया, 25 प्रतिशत बढ़ गया, मतलब 125 हो गया। अब क्या कह रहा है, अर्पित तेल पर किए गए खर्च का 10 प्रतिशत बढ़ जाता है। जिन लोगों ने खर्च किया है उनका कितना बढ़ गया है, 10 प्रतिशत बढ़ गया है। तो कह रहा तो वह खरीदे गए तेल की मात्रा कितने प्रतिशत कम है, मतलब बढ़ा कितना है 125, <coughs> उसके पास 110 रुपये है मान लो, तो इससे कितना कम खरीदा है, तो कितना 15 कम खरीदा है, किस पे खरीदा है, इस पे खरीदा है, तो 125 परसेंटेज के लिए 100 का गुणा कर दो तो कम प्रतिशत, ठीक है, कम प्रतिशत निकाल लेंगे। पच्चीस चौके सौ, पच्चीस पंजे एक सौ पच्चीस, पाँच थ्री पंद्रह, तो बारह प्रतिशत कम खरीदा है। कितना आ जाता है आपका, बारह प्रतिशत कम खरीदा है, ये आपका आंसर हो जाएगा। आगे चले, कह रहा है दो पेन और तीन नोटबुक का मूल्य इतना है, दो पेन है और तीन क्या है नोटबुक है, इनका मूल्य दो सौ बीस है कि कह रहा है दो पेन चार नोटबुक का, दो पेन और चार नोटबुक का जो मूल्य है दो सौ पचास है। यहाँ से अगर हम सीधे माइनस कर दें तो हमें मूल्य पता चल जाएगा, इससे घट जाएगा तो एक नोटबुक का मूल्य कितना तीस मिला, एक का तीस है तो पेन का कितना हो जाएगा, यहाँ से निकाल सकते हो, यहाँ से ही निकाल लो, चार तीन तिया नौ, ठीक है, टू पेन है और ये हो जाएगा तीन तिया नब्बे, नब्बे बराबर दो सौ बीस हो जाएगा, तो दो पेन बराबर कितना हो जाएगा, यहाँ से जाएगा तो नब्बे एक सौ तीस हो जाएगा, कितना हो जाएगा एक सौ तीस। इसने क्या कहा है, नोटबुक क्रय मूल्य, दोनों का क्रय मूल्य बताओ कि कितना हो जाएगा ना, पेन और नोटबुक के क्रय मूल्य के बीच अनुपात। तो यहाँ से अगर एक पेन का देखें तो एक सौ तीस बटे दो हो जाएगा, तो पेन और किसका नोटबुक का, पेन का कितना है वन थर्टी अपॉन टू, इसका कितना है थर्टी है। अच्छा इससे ये कट जाएगा, ये कितना आ जाएगा तेरह, टू इधर आ जाएगा तो सिक्स हो जाएगा, थर्टीन रूट सिक्स आ जाएगा। तो ये आपका लास्ट क्वेश्चन था, आप लोगों को आई होप समझ में आया होगा, अच्छे से समझ में आया तो एक बार लाइक जरूर कर दीजिएगा क्लास को। जब तक आप लोगों की क्लास हम लोग लाइव नहीं ले पा रहे हैं तब तक रिकॉर्ड करके क्लास डाल दिया करेंगे, ठीक है। Thank you for watching.